नमस्कार दोस्तों, एक बार पुनः CAREER VISION की ऑनलाइन क्लासेस में आपका हार्दिक स्वागत है। मेरे द्वारा आपको पूर्व में स्वर के विषय में जानकारी दी गई थी और उस जानकारी जो है आपके लिए पूर्ण रूप से मैं सोचता हूँ सहमत होंगे आपसे। उसके अनुसार इसके अलावा <clears throat> जो बातें पूर्व के अंदर बताई गई थी उनको मैं एक बार और रिपीट कर देता हूँ ताकि हमें पूर्व का ज्ञान से हम नवीन ज्ञान की ओर चलेंगे। कल आपको स्वर के विषय में जानकारी दी गई। स्वर कितने होते हैं? स्वर होते हैं ग्यारह। स्वरों की मात्राएं कितनी होती है? स्वर की मात्राएं होती है दस। हमने जाना कि अस्वर की कोई मात्रा नहीं होती है। इसके अलावा हमने जाना कि स्वर के उच्चारण स्थल कितने होते हैं। स्वरों के उच्चारण स्थल होते हैं छः। पहला था कंठ, दूसरा था तालु, तीसरा था ओष्ठ, चौथा था मूर्धा। पांचवें पे हम गए थे तो कंठ और तालु के योग से ध्वनि निकलती से कंठ तालव्य ध्वनि कहते हैं, ए और ऐ। इसी प्रकार कंठ और ओष्ठ इन दोनों के योग से ध्वनि निकली थी जिसे हम कहते थे कंठ ताल कंठ ओष्ठ ध्वनि, यानी कंठोष्ठे ध्वनि, ओ और औ। इसके अलावा हम संयुक्त स्वर की चर्चा करें। संयुक्त स्वर कितने होते हैं? संयुक्त स्वर भी होते हैं चार, ए ऐ ओ औ। फिर हमने जाना कि स्वरों का वर्गीकरण भेद या प्रकार। पहला भेद पढ़ा था हमने उच्चारण अवधि यानी मात्रा काल के आधार पर। सेकंड हमने पढ़ा कि ओष्ठों की आकृति के आधार पर। थर्ड हमने पढ़ा कि जीभ की स्थिति के आधार पर। और चौथा लास्ट वाला पॉइंट हमने पढ़ा था मुख की स्थिति के आधार पर। फिर हम थोड़ा सा और आगे चले तो हमने जाना अयोगवाह क्या होता है। यहाँ पर पॉइंट आया था अयोगवाह। अयोगवाह क्या होता है? तो मैंने आपको बताया था दो वर्ण हैं, पहला है अन, दूसरा क्या है अह। ये दो वर्ण क्या कहलाते हैं? अयोगवाह कहलाते हैं। इन दो वर्णों को अयोगवाह क्यों कहते हैं, इसके पीछे जो रीजन था, कारण था, वह कारण भी मैं आपको बता चुका हूँ। पहला कारण क्या था? कारण एक ही था। इसमें कारण ये था कि इन दो वर्णों को ना ही हम स्वर में रख सकते हैं, ना ही व्यंजन में रख सकते हैं। क्यों नहीं रख सकते हैं? क्योंकि जब इनका निर्माण करते हैं तो पहले क्या आता है अ, फिर क्या आती है व्यंजन की ध्वनि, यानी हम इन्हें हम इन्हें स्वर के साथ नहीं रख सकते हैं और व्यंजन के साथ भी नहीं रख सकते हैं। तो हमने इसका कारण था वो बता दिया था। इसके अलावा मैंने आपको अनुस्वार और अर्धचंद्र बिंदु में क्या अंतर है यही बताया था। दो मैंने उदाहरण दिए थे। पहला दिया था हंस और दूसरा उदाहरण क्या था? हंस, फर्स्ट और सेकंड। मैंने कहा था बताइए इनका उच्चारण कीजिए, तो आपने क्या किया था? आपने अपने मुख विवर के आगे क्या रखा था? हाथ, और हाथ रख करके पहला उच्चारण किया था। आपने कहा था हंस। हंस उच्चारण करते समय ध्वनि केवल किससे निकली? नाक से। जब ध्वनि नाक से निकली तो हमने जाना कि जहाँ अनुस्वार होता है वहाँ ध्वनि केवल नाक से ही निकलती है। लेकिन जैसे ही आपने कहा हंस, तो ध्वनि नाक के साथ साथ कहाँ निकली? मुख से भी निकली। तो हमने जाना कि अर्धचंद्र बिंदु का प्रयोग कहाँ होता है? जहाँ उच्चारण करते समय ध्वनि नाक के साथ साथ मुख से भी निकलती है। ठीक है, इसके अलावा हमने अनुनासिक जान लिए थे, पंचम वर्ण होते हैं। अनुनासिक निनुनासिक क्या होता है? जिनका उच्चारण करते ध्वनि नाक से नहीं निकलती है, केवल उच्चारण कहाँ से होता है? मुख से ही होता है, उसे हम क्या कहते हैं? निनुनासिक वर्ण। साथ ही साथ हमने रे के चार रूप, र व्यंजन के कितने? चार रूप, और चार रूप कौन कौन से थे? चार रूप का एक वन वर्ड था, कौन सा बताइए? रैफ। तो हमने पहला ये वाला रूप जाना था, ठीक है। इसके अलावा दूसरा कौन सा ये वाला रूप था? क्र के अंदर। तीसरा ये वाला रूप था, और लास्ट वाला एक ट्र वाला रूप था, जिसमें रे, ये रे के चार रूप आपको देखने को मिले थे। कल हम बहुत अच्छी तरह चर्चा कर चुके थे कि इनके ये रूप कैसे कैसे बनते हैं। ठीक है, तो यहाँ तक मैं सोचता हूँ आपको मेरी बात समझ में आ चुकी होगी। अब हम आगे चलते हैं। स्वर हमारे यहाँ तक कंप्लीट हो चुके थे और स्वर में जितनी भी बातें थी वह पूर्ण रूप से मैं आपको समझा चुका हूँ। अब हम आगे चलेंगे व्यंजन की ओर। भाई व्यंजन क्या है? सबसे पहले बात आई व्यंजन क्या है। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ व्यंजन, और व्यंजन का एक नाम और होता है जिसे बोलते हैं हल। स्वर का एक नाम क्या है? अच। स्वर का एक नाम क्या है? अच। और इसी प्रकार व्यंजन का अगर एक और नाम पूछा जाए तो एक और नाम क्या होगा? हल। क्यों भाई हल नाम क्यों पड़ा? हल से ही बना है हलंत। और हलंत कहाँ लगता है? हलंत चिन्ह का प्रयोग कहाँ होता है? हलंत चिन्ह का प्रयोग व्यंजनों के नीचे ही किया जाता है, क्योंकि स्वरों के नीचे कभी भी हलंत चिन्ह का प्रयोग नहीं होता है। ठीक बात है। अगर हलंत चिन्ह का प्रयोग किसके नीचे होगा? सदैव व्यंजनों के नीचे ही किया जाता है। यानी ये बात हमें पता चलेगी, यदि आपको किसी व्यंजन को शुद्ध बनाना है, शुद्ध बनाने के लिए उसके नीचे एक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है जिसे आप कहते हैं हलंत चिन्ह। ओके, ठीक है, आगे चलते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे व्यंजन आ गया और व्यंजन की हम बात करेंगे कि व्यंजन होते क्या हैं। देखिए, जब मैंने स्वर की आपको परिभाषा बताई थी तो स्वर की परिभाषा बताते समय ही मैंने आपको व्यंजन के विषय में भी एक बात स्पष्ट की थी। स्वर की परिभाषा क्या थी? स्वर की परिभाषा वे थी कि varnamala के ऐसे वर्ण जिनका उच्चारण करते समय फेफड़ों से उठने वाली हवा सीधी क्या निकल जाए, बाहर निकल जाए। यानी जीभ है अपने उच्चारण स्थल को स्पर्श नहीं करे, जिनका उच्चारण कैसा हो, स्वतंत्रता पूर्वक आजादी के साथ, स्वतंत्रता के साथ, उन्हें क्या कहते हैं, स्वर। लेकिन जिनके उच्चारण में, जिनके उच्चारण में जीभ या जीवा मुख के उच्चारण स्थल को अच्छी तरह से क्या करे, स्पर्श करे, उन्हें हम क्या कहेंगे, व्यंजन कहेंगे। इस टॉपिक को, व्यंजन के टॉपिक को हमें बहुत अच्छी तरह पढ़ना है। व्यंजन किसे कहेंगे, जब उच्चारण करेंगे तो जीभ आपके उच्चारण स्थलों को अच्छी तरह से स्पर्श करेगी। अब कैसे स्पर्श करेगी इस पे भी हम चर्चा कर लेंगे, उससे पहले परिभाषा पढ़ लेते हैं। देखिए क्या लिखी परिभाषा, varnamala के वे वर्ण जिनके उच्चारण में अन्य ध्वनियां, अर्थात अन्य ध्वनियों से तात्पर्य क्या है, स्वरों से, अर्थात स्वरों की सहायता ली जाती है, तो उन्हें क्या कहते हैं, व्यंजन कहते हैं। तो एक बात तो आपको पहले से पता है, क्या बिना स्वर की सहायता से किसी भी व्यंजन का उच्चारण किया जा सकता है क्या? आप कहेंगे सर नहीं किया जा सकता है। यही बात यहाँ पे भी स्पष्ट हो रही है कि बिना स्वर की सहायता से आप किसी भी व्यंजन का उच्चारण नहीं कर सकते हैं। ठीक बात है, ये बात यहाँ पे क्या हो चुकी है, क्लियर हो चुकी है। ठीक है, तो यहाँ पे दोनों में डिफरेंस करना सीख रहे हैं कि स्वर क्या है, जिनके उच्चारण में किसी अन्य ध्वनि स्वर की सहायता नहीं ली जाती है, जो स्वतंत्रता पूर्वक बोले जाते हैं उन्हें क्या कहते हैं, स्वर कहते हैं। लेकिन जिनके उच्चारण में किसी अन्य ध्वनि स्वर की सहायता ली जाए उसे आप क्या कहेंगे, उसे आप कहेंगे व्यंजन। यानी इनका उच्चारण स्वतंत्रता पूर्वक भी नहीं होता है। तो भाई कैसे होता है उस पर भी हम चर्चा करेंगे, लेकिन पहले हमें इनकी परिभाषा को समझना है। ठीक बात है, जैसे हम अंग्रेजी, जैसे हम गणित में सवाल जब सोल्व करते हैं सबसे पहले फॉर्मूले को समझते हैं, फिर फॉर्मूले बेस के आधार पर सवाल को क्या करते हैं, हल करते हैं, सॉल्व करते हैं। उसी प्रकार सबसे पहले हमारे दिमाग में क्या होनी चाहिए, परिभाषा। जब परिभाषा क्लियर है तो हम ऑटोमेटिक आगे बढ़ जाएंगे। देखिए दूसरी परिभाषा क्या कहती है कि varnamala के ऐसे वर्ण जिनके उच्चारण में फेफड़ों, हवा कहाँ भरी होती है हमारी, फेफड़ों में, जिनके उच्चारण में फेफड़ों से उठने वाली हवा मुख द्वार में, मुख द्वार में बाधित होकर, बाधित का मतलब क्या होगी, रुकावट आएगी। जब आप उच्चारण करेंगे फेफड़ों से उठने वाली हवा मुख द्वार से ऊपर आएगी तो यहाँ पे बाधित होगी। बाधित कौन करेगी, आपकी जीभ, जीवा उसे क्या करेगी, रोकने का काम करेगी। एक तो आपने स्वर देखे थे, स्वर सीधे फेफड़ों से उठने वाली हवा है वो ऊपर उठी और सीधे सीधे कहाँ निकल गई, बाहर निकल गई।
लेकिन यहाँ पर आपकी जीभ या जीवा क्या करेगी, फेफड़ों से उठने वाली हवा को करेगी बाधित। तो यहाँ पे हम चर्चा कर रहे हैं बाधित होकर या घर्षण करती हुई, जैसे कि आप रास्ते से निकल रहे हैं, गैलरी से निकल रहे हैं और बीच में एक दूसरा बंदा आ जाए, ठीक है, गैलरी कितनी है, दो फुट की, केवल आप ही निकल सकते हैं, और जब दूसरा बंदा आ जाएगा तो आपको निकलना, तो दोनों क्या हो जाएंगे, आड़े हो जाएंगे और आड़े होके एक दूसरे को क्रॉस करते हुए निकलेंगे। उसी प्रकार यहाँ पे भी चर्चा हो रही है कि पहले तो हवा थी उसको बाधित नहीं हो रही थी, लेकिन अब हवा क्या हो रही है, बाधित हो रही है। बाधित कौन कर रही है उसको, बाधित करने का काम उसको करेगी जीभ। देखिए कैसे घर्षण करती हुई बाहर निकलती है, साथ ही जीभ अपने उच्चारण स्थल को अच्छी तरह से स्पर्श करती है। बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि व्यंजनों के उच्चारण स्थल में क्या जीभ अपने उच्चारण स्थलों को अच्छी तरह से स्पर्श करती है, पहला प्रश्न। ठीक है, सही बात है सर, बिल्कुल। आप जब उच्चारण करेंगे किनका, व्यंजनों का, तो व्यंजनों का उच्चारण करते समय जीभ अपने उच्चारण स्थलों को अच्छी तरह से क्या करती है, स्पर्श करती है। ठीक बात है। तो उन वर्णों को व्यंजन की संज्ञा, संज्ञा का मतलब क्या होता है, संज्ञा का मतलब होता है नाम। अभी हम टॉपिक पढ़ाएंगे आगे जाके। संज्ञा, संज्ञा का मतलब क्या होता है, नाम। तो हम उसे क्या दिया नाम, हमने उसे नाम दिया व्यंजन। ठीक है, तो यहाँ पे हम चर्चा कर चुके हैं व्यंजन किसे कहते हैं। यहाँ पर हमने जाना कि जिनके उच्चारण में किसी अन्य ध्वनि स्वर अर्थात स्वरों की सहायता ली जाती है उन्हें हम व्यंजन कहते हैं। एक और परिभाषा मैंने आपको बताने की कोशिश की कि हमारे फेफड़ों से उठने वाली हवा जब मुख द्वार से बाहर निकलती है तो घर्षण होगा, बाधित होगा, और साथ ही साथ जो जीभ है अपने उच्चारण स्थलों को अच्छी तरह से क्या करती है, स्पर्श करती है। एक ही परिभाषा आपको याद करनी है, लेकिन परिभाषा आपके दिमाग में बैठी होनी चाहिए। ठीक है, जिनके उच्चारण में किसी अन्य ध्वनि स्वर की सहायता नहीं ली जाए उन्हें स्वर कहते हैं, जिनमें सहायता ली जाए उन्हें क्या कहते हैं, व्यंजन कहते हैं। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। एक बात में और लिखी है व्यंजन, यहाँ पर व्यंजन में क्या लिखा है कि शुद्ध व्यंजन को दर्शाने के लिए उसके नीचे हलंत चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। ये बात मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, यहाँ पे भी लिखी हुई है, इस बात को और समझ सकते हैं कि अगर यदि आपको किसी व्यंजन को शुद्ध करना है तो शुद्ध करने के लिए आप उसके नीचे एक चिन्ह लगाएंगे। उस चिन्ह का नाम क्या होता है, हलंत चिन्ह। हल व्यंजन का ही उपनाम है, ठीक है, व्यंजन का ही क्या है, उपनाम है। तो हल और हल से क्या बना, हलंत। तो यहाँ पे चर्चा करें इसे क, जैसे आ गया मान लीजिए क या आ गया यहाँ पे ख। अब ख है यहाँ पर, ये ख के नीचे ऑलरेडी क्या लगा रखा है, हलंत। जैसे मैंने क लगा दिया, क के नीचे क्या लगा दिया मैंने, हलंत। ग, ग के नीचे क्या लगा दिया, हलंत। क्या बताइए मैं आ के नीचे हलंत लगा सकता हूँ क्या?
नहीं। क्या मैं अ के नीचे हलंत लगा सकता हूं क्या? नहीं भैया, स्वरों के नीचे कभी भी हलंत चिन्ह नहीं लगता है, क्योंकि स्वर ही वह चीज है जो व्यंजनों के उच्चारण करने में हमें क्या करती है, सहायता प्रदान करती है। तो यहाँ पे भी हमें एक बात पता चली, क्लियर हुई कि स्वरों के नीचे कभी भी हलंत चिन्ह का प्रयोग नहीं होता है। अगर हलंत चिन्ह का प्रयोग होगा तो वह किसके नीचे? सदैव व्यंजनों के नीचे। और व्यंजनों के नीचे भी क्यों? क्योंकि हमें यदि उसे शुद्ध बताना है तो शुद्ध बताने के लिए उसके नीचे हलंत चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। एक बात और है, जैसे हमने कहा तो क में पहले क ही आ रहा है, बाद में स्वर आ रहा है। तो यदि किसी व्यंजन को हमें शुद्ध बताना है तो उसके नीचे कौन किसका प्रयोग होगा? हलंत चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, यहाँ तक भी बात क्लियर हो गई है, कोई दिक्कत नहीं है। अभी हम चर्चा करते हैं बहुत अच्छी तरह। यहाँ पे हमने परिभाषा को बहुत अच्छी तरह जान लिया कि जिनके उच्चारण में किसी अन्य ध्वनि स्वर की सहायता ली जाए उन्हें व्यंजन कहते हैं। एक बात हमने और जानी, यदि किसी व्यंजन को आपको शुद्ध बताना है तो शुद्ध बताने के लिए उसके नीचे हलंत चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, अब हमारे लिए बहुत मोस्ट इम्पोर्टेंट है इनके उच्चारण स्थल। ठीक है, क्या है यहाँ पे लिखते हैं व्यंजनों के उच्चारण स्थल। व्यंजन के आगे ही मैं हेडिंग डाल रहा हूँ एक, और यहाँ पे क्या लिखते हैं, व्यंजनों के उच्चारण स्थल। व्यंजनों के उच्चारण स्थल, स्थल कहो या फिर स्थान कहो, बात एक ही है, दोनों में कोई अंतर नहीं है। ठीक है, व्यंजनों के उच्चारण स्थल। इस व्यंजनों के उच्चारण स्थल को बनाने से पूर्व मुझे आपको एक मैपिंग बनाना पड़ेगा, मैप क्या एक आधार बनाना पड़ेगा जिसके माध्यम से मैं इसे समझा चुकूँ। ठीक है, उसके लिए भी आपको कुछ बातें और समझनी है। ठीक है, देखिए मैं यहाँ पर एक ये किशनगढ़ की बनी ठनी मत मान लेना इसे आप, ठीक है, किशनगढ़ की बनी ठनी नहीं है, मैंने अपने हिसाब से अपनी बात को समझा रहा हूँ और आपको भी इसके हिसाब से अपनी बात को समझना है। सबसे पहले यहाँ पर नंबर वन पे क्या आता है, नंबर वन पे आता है कंठ। सबको पता होना चाहिए कंठ सबके पास है, ये वाला हिस्सा, ठीक है, इसे आप क्या कहते हैं, इसे कहते हैं कंठ। ठीक है, कंठ। कभी कभी कहते हैं कुछ फंस गया या कंठ में कुछ फंस गया, ठीक है, तो ये आप, आपका हिस्सा कहलाता है कंठ। ठीक है, बिल्कुल नॉर्मल तरीके से पढ़ना है, जैसे हम घर में पढ़ते हैं उसी तरीके से हम पढ़ रहे हैं। ठीक है, कंठ, कंठ से ऊपर चलते हैं हम यहाँ पे, देखो कंठ से हम क्या चल रहे हैं ऊपर। ठीक है, अब ये वाला तो ये तो है जीभ, ये तो आपकी क्या है बताइए, जीभ। और जीभ का हमने एक और नाम कम करा था, अब जीभ कहो या कहो जीवहा, बात एक ही है। <coughs> यहाँ पर हम्म, ये वाला कलर ले लेते हैं, यहाँ पे हम इसके बना देते हैं दांत, ठीक है, उबड़ खाबड़ बन गए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये आपके क्या है बताइए, दंत। ये आपके क्या है, दंत, ठीक है। अब यहाँ पर हमें कंफ्यूजन किस में होगी, और ये आपके ओष्ठ, अभी नंबरिंग कर लेंगे हम आराम से, लेकिन इस बात को समझना, ओष्ठ साफ साफ नजर आते हैं, कोई भी व्यक्ति ओष्ठ यानी होठों को अच्छी तरह से व्याख्यान कर सकता है। या आपके क्या कहलाते हैं होठ, कोई दिक्कत नहीं है। या आपके क्या है भैया दांत, कोई दिक्कत नहीं है। कंफ्यूजन किस में होती है, कंफ्यूजन होती है मूर्धा क्या है और तालु क्या है, कंफ्यूजन इसमें होती है। तो इस बात को बहुत अच्छे से समझे, फिर मैं इस वाली बात पे पुनः आऊँगा। देखिए मैं यहाँ पर बताना चाहूँगा, ये आपका मुख है, मान लीजिए ये आपका मुख, और ये आपके क्या है भैया दांत, ये दांत है, ये आपका मुख है, ये आपके क्या है दांत, दिख रहे दांत। दांत किससे जुड़े हैं, मसूड़ों से, और मसूड़े के जस्ट ऊपर वाला हिस्सा, ये मसूड़े के जस्ट ऊपर वाला हिस्सा जो खुरदरापन है, मसूड़े के जस्ट ऊपर वाला हिस्सा जिसमें क्या है, खुरदरापन है, ठीक है, खुरदरापन है, मसूड़े के जस्ट हिस्सा इसके में क्या खुरदरापन है, क्या होगा, ठीक है, मसूड़ों के जस्ट ऊपर वाला हिस्सा खुरदरापन है। आप इसको रबिश करके रगड़ के देखिए, रगड़ा मैंने ये वाला हिस्सा, जब मैंने इसको रगड़ के देखा तो यहाँ पे खुरदरापन नजर आया। ये जो खुरदरापन वाला हिस्सा है इसे आप कहते हैं मूर्धा। थोड़ा सा ध्यान करना, ये जो खुरदरापन वाला हिस्सा है इसे आप कहते हैं मूर्धा, ठीक है। और यदि आपको मूर्धा नहीं पता चलेगा तो आप व्यंजनों की शुद्ध उच्चारण नहीं कर पाएंगे, इसी कारण मैं इस बात पर जोर लगा रहा हूँ। इस मूर्धा के आप देखें, इस मूर्धा के दांत है, दांत से ऊपर किससे है मूर्धा, मूर्धा रगड़ के देखा, इस मूर्धा के जस्ट एक हिस्सा है, बिल्कुल चिकना हिस्सा है, इस मूर्धा के जस्ट ऊपर जाएंगे तो आप रगड़ के देखेंगे तो खुजली भी चलेगी आपके, चिकना सा हिस्सा है, ठीक है। साइड के अंदर भी सामने से आप देख सकते हैं, ये जो चिकना हिस्सा है, चिकना है, चिकना हिस्सा है, इसे आप क्या कह सकते हैं? तालू। क्या कहते हैं? तालू। पीछे तक होता ही है, यहाँ पे भी है, साइड में भी है, मूर्धा में भी खुरदरापन, जहां जहां आपको खुरदरापन सामने से बिल्कुल साफ साफ नजर आ जाएगा, रगड़ के देखेंगे तो खुरदरापन है, उसे मूर्धा, मूर्धे से जस्ट ऊपर, खुरदरेपन से जस्ट ऊपर चिकना हिस्सा है, उसे आप क्या कहते हैं? तालू। उसे आप क्या कहते हैं भैया? तालू। ठीक है, ये बात आपको समझ में आनी चाहिए। मैं अपनी बात को वापस समझा देता हूँ। देखिए एक चित्र बना रहे हैं यहाँ पर, चित्र बनाते समय ध्यान करना है कंठ, कंठ के बाद क्या आता है? तालू। तो मैं यहाँ पर एक एरो बना रहा हूँ और सेकंड नंबर पे क्या लिख रहा हूँ? तालू। तो आपको पता चल चुका होगा कि तालू वाला हिस्सा कौन सा है। मैंने कहा कि आपके दांत किससे जुड़े? मसूड़ों से, मसूड़ों के जस्ट ऊपर वाला हिस्सा कहलाता है मूर्धा। आप अपने सामने वाले दांत के ऊपर रगड़ के देखेंगे, जहां जहां खुरदरापन नजर आ रहा है वह सारा का सारा हिस्सा कहलाता है मूर्धा। मूर्धा के जस्ट ऊपर वाला जो चिकना हिस्सा है उसे आप कहते हैं तालू। अगर वाले हिस्से रगड़ के देखेंगे चिकनाहट नजर आएगी। कभी कभी आप गर्म चीज़ एक बार पी लेते हैं, जैसे आपने कॉफ़ी पी तो और गर्म थी, क्या होगा आपका जो तालू चिकना वाला हिस्सा, क्योंकि कोमल है, चिकना है, तो उसके ऊपर खाल जम जाएगी, ठीक है, उसकी जो ऊपरी खाल है वो एकदम से उतरने लग जाएगी। जैसे हाथों पे कभी कभी खाल होती है उतरने लग जाती है, जैसे हम दीपावली आएगी भी सफाई करेंगे तो खाल उतरने लग जाती है। उसी प्रकार गर्म चीज़ पीने से, गर्म चीज़ मतलब कॉफ़ी कुछ भी पीने से ऊपर वाली जो खाल है वो उखड़ने लग जाती है। वो वाला हिस्सा पूरा का पूरा तालू है, जो चिकना हिस्सा वो तालू है, जो खुरदरा हिस्सा वो कौन सा है? मूर्धा है। तो मैं यहाँ पर एक और नंबर बना रहा हूँ, यहाँ पर नंबर दे करके थर्ड नंबर पे लिख रहा हूँ मूर्धा। क्या लिखा? मूर्धा। और यहाँ पर दंत, फोर्थ नंबर पे क्या लिखा? दंत। और पांचवें नंबर पे क्या लिखा? ओष्ठ। तो पहले वाली बात आपको क्लियर होनी चाहिए कि मुख्य उच्चारण अवयव, अवयव का मतलब पार्ट, हिस्सा, भाग, भाई कितने हैं? पांच है। पहला है कंठ, फिर हम आगे चले, फिर है तालू, तालू मैंने बताया चिकना वाला हिस्सा। फिर थर्ड नंबर पे चलते हैं मूर्धा। देखो नियम भी यही चल रहा है, आगे चले फिर क्या है? तालू, यूं ऊपर चलेंगे तो ऊपर वाला हिस्सा क्या कहलाएगा? तालू। तालू से जस्ट नीचे क्या है? मूर्धा। मूर्धा से नीचे क्या है? दांत। दांत के बाद क्या है? ओष्ठ। तो क्रम आपको पता होना चाहिए। कई व्यक्तियों को क्रम पता नहीं होता कि भाई कैसे चलें, तो मैंने ऊपर से कंठ से निकल कर ऊपर चल रहे हैं। यहाँ पर पहले तालू आएगा, ऊपर वाला ऐसा चिकना हिस्सा है, तालू से जस्ट नीचे क्या है? मूर्धा है। मूर्धा जस्ट नीचे क्या है? दांत। दांत से नीचे आपके सामने क्या नजर आ रहे हैं? ओष्ठ यानी होंठ।
क्लियर। अब कंठ, कंठ से किस वर्ग का उच्चारण होता है? कंठ से होता है बताइए क वर्ग का, क वर्ग का उच्चारण होता है। तालु, तालु से होता है बताइए कौन से वर्ग का? च वर्ग का। मूर्धा, मूर्धा से होता है आपके ट वर्ग का। दंत, दंत से आपका होता है त वर्ग का। और ओष्ठ, ओष्ठ से होता है आपका प वर्ग का। ठीक है, यहाँ पे भी हम चर्चा कर चुके हैं, यहाँ पे बना लिया हमने बहुत अच्छी तरह कि भाई व्यंजनों के उच्चारण स्थल कितने हैं? पांच। कौन कौन से? पहला है कंठ, दूसरा तालु, तीसरा मूर्धा, चौथा दंत, पांचवा क्या है? ओष्ठ। हमें बहुत अच्छी तरह चर्चा करनी है, क्योंकि जब मैंने आपको कहा था आप संधि का टॉपिक मुझसे पढ़ेंगे, तब मैं एक बार पुनः कहूँगा कि भाई आपको varnamala ज्ञान होना चाहिए। यदि वर्णों का ज्ञान नहीं है, क्योंकि संधि में संधि का संधि का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? दो वर्णों का मेल। जब तक वर्ण ही नहीं पता होगा तो मेल कैसे कराएंगे? मेल कराने के लिए हमें किसका ज्ञान होना चाहिए? वर्णों का ज्ञान होना चाहिए। यही बात हम चर्चा कर रहे हैं कि दो वर्णों का मेल कैसे। ठीक है, तो सबसे पहले क्या आता है? कंठ। सबसे पहले क्या आता है? कंठ। और कंठ से निकलने वाली ध्वनि को नामकरण करा, बताइए कौन ध्वनि? कंठे ध्वनि। कौन सी ध्वनि? कंठे ध्वनि। वापस कह रहा हूं, सबसे पहले नंबर पे आएगा कंठ, और कंठ से निकलने वाली ध्वनि का नामकरण क्या होगा? कंठे ध्वनि। आप कहेंगे सर कौन कौन ध्वनि है कंठे ध्वनि बताइए, तो मैं यहाँ पर चर्चा करने वाला हूँ। यहाँ पर कंठे ध्वनि कौन कौन सी है देखिए। सबसे पहले क्या आएगा? क। उच्चारण करें, हवा का प्रेशर, वाइब्रेशन, जोर कहाँ पड़ेगा? कंठ पर। पहला क्या आएगा? क, ख, ग, घ, अंग। जैसे मैंने आपको पहले बता दिया, इसे क्या किसको अभी छुपा देता हूं मैं कुछ समय के लिए, ठीक है, इसको कुछ समय के लिए छुपा देता हूं और फिर उजागर कर देंगे इसको। इसे आप क्या पढ़ते हैं? इसे पढ़ते हैं आप अंग। इसे आप पढ़ते हैं अंग। इसे कई जगह हंग भी पढ़ते हैं, ठीक है, हंग की ध्वनि भी आती है, या अंग पढ़ो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे हम चर्चा करते हैं क, क, ख, ग, घ, अंग। देखिए कंठ के यहाँ पर, यहाँ से उच्चारण हो रहा है। अब देखिए इसे अंग क्यों पढ़ते हैं, अणवर्ण खाली क्यों नहीं पढ़ते, इस पर भी चर्चा कर लेते हैं। पहली बात कि साहब हम जब बचपन में हिंदी पढ़ा, हिंदी क्या, जब varnamala ज्ञान हमें नहीं था तो छड़ी लेकर के मास्टर जी बोलते क से कबूतर, ख से खरगोश, ग से गमला, घ से घड़ी, ऐसे घड़ी, अणमण कुछ नहीं, अणमण कुछ नहीं, बच्चों बजाओ ताली, अणमण कुछ नहीं। हालांकि उस समय में समझ में नहीं आता था कि अणमण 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 कुछ नहीं, ये क्या बोल रहे हैं मास्टर साहब। लेकिन जैसे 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 हमें धीरे धीरे नॉलेज होने लगी तो पता चला कि इसे अणमण कुछ नहीं, इसे यानी इसे कहते हैं अंग या हंग, दोनों उच्चारण क्या है, समान है। अंग पढ़ो तो आसानी से उच्चारण हो जाएगा। लेकिन मास्टर उस समय कहता था अणे मणे कुछ नहीं, अणे मणे खाली, बच्चों बजाओ ताली, ऐसा वो कहता था। लेकिन वो शायद सही भी कहता है, शायद उसकी बात को हमको समझ में नहीं आया। वो इस कारण कहता था कि अणे मणे खाली बच्चों बजाओ ताली, क्योंकि इससे, किससे, अंग से, इससे स्टार्ट होने वाला हिंदी भाषा में कोई भी शब्द ही नहीं है। मैं डे की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं डे की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं बात किसकी, अंग की। देखो साइड में बिंदी लगी है, कई जने बच्चे होते हैं बिंदी लगाते समय साइड में बिंदी लगाते, कईयों को देखा मैंने। हिंदी अपने हिसाब में कितनी अशुद्ध लिखते हैं, पढ़ा है तो पढ़ा इस प्रकार नहीं लिख करके वो कैसे लिख देंगे, पढ़ा। ये लो, ये कौन सी बात हुई साहब? बिंदी तुम्हारी मनमर्जी थोड़ी ना कि साइड में लगा दोगे इधर लगा दोगे, हर एक चीज़ का स्थान होता है। महिला बिंदी कहाँ लगाती है, यहाँ तो सुंदर लगती है, यहाँ लगा देगी तो बेवकूफ़ कहलाएगी, यहाँ लगा देगी तो बेवकूफ़ कहलाएगी, गालों पे लगा देगी तो बेवकूफ़ कहलाएगी। वही बात यहाँ पे हिंदी की भी है कि आप अपनी मनमर्जी से सारी बिंदियाँ नहीं लगा सकते, जहाँ पे जिसका स्थान है वही लगाएंगे। अणे मणे खाली तात्पर्य क्या है, इससे अंग से स्टार्ट होने वाला, शुरू होने वाला हिंदी भाषा में कोई भी शब्द बताइए नहीं है। क्या मेरी बात समझ में आ गई आपको? तो पहला क वर्ग का उच्चारण क्या हो गया, क ख ग घ अंग। इसका एक नाम और है, इसका एक नाम और है भाई, एक नाम क्या है, इसका एक नाम और है, इसे बोलते हैं कोमल तालव्य। हालांकि ये बात डेप्थ में जाकर है, यानी कंठ के कुछ ऊपर का भाग। अब इस बात को समझे आप भाई, इसे एक नामकरण और दिया गया, क्या, कोमल तालव्य। आप बोलोगे सर तालु तो वहां पे था, मैंने अभी भी कहा कि जो भी चिकना हिस्सा है, ये वाला ऊपर हिस्सा, यहाँ पर पीछे तक का हिस्सा, ऊपर की छाली छत का पूरा का पूरा चिकना वाला हिस्सा है, वो सारा का सारा क्या कहलाता है, तालु। और पीछे वाला जो हिस्सा है उसे कोमल कहते हैं। आगे वाला हिस्सा जबड़ा जो है हमारा, तो वो तो क्या है, कठोर है, और पीछे वाला हिस्सा जो है वो क्या है? कोमल है। पीछे वाला हिस्सा क्या है? कोमल है। तो जो पिछले वाला हिस्सा है, कंठ के ऊपर जो पिछले वाला हिस्सा है तालु से मिल रहा है, उसे क्या नामकरण क्या करेंगे? कोमल तालव्य। वैसे आप कंठ मानो तो भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इसमें एक्स्ट्रा नॉलेज देने वाली बात की कि अगर आपसे पूछे कोमल तालव्य क्या है, तो बोलो कोमल तालव्य भी कंठ के अंतर्गत ही गिना जाएगा। तो मैंने कहा कंठ से कुछ ऊपर, कंठ तो ये है, आप बोलो क, तो क का जोर यहाँ ना पड़ के कहाँ पड़ेगा? यहाँ पे, क ख ग घ अंग। क्लियर? तो हमने एक नाम और जाना कि कंठ को एक और उच्चारण स्थान क्या? कोमल तालव्य। हालांकि आप याद रखें नहीं रखें कोई दिक्कत नहीं है, पटवारी के हिसाब से इतना महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन कभी सेकंड ग्रेड फर्स्ट ग्रेड के अंदर varnamala पढ़ते हैं तो बड़ा महत्वपूर्ण होता है। दूसरा होता है तालु। तो देखिए कंठ में तो आपको पता नहीं चला कि जीभ कहाँ टकराई कहाँ नहीं टकराई, क्योंकि जीभ भारी होती है मुख के अंदर, कंठ नीचे वाला हिस्सा है। लेकिन तालु में आपको पता चलेगा कि आपकी जो जीभ है वह अपने उच्चारण स्थल को किस प्रकार स्पर्श कर रही है। और तालु से निकलने वाली ध्वनि का नामकरण क्या होगा बताइए? तालव्य ध्वनि। आप बोले सर कैसे बताइए? यहाँ पे पहला उदाहरण देखिए, यहाँ पे आपकी जीभ किसको टकराएगी? तालु को। और मैंने कहा दांत, दांत से ऊपर जस्ट क्या है? मूर्धा, खुरदरापन। उस खुरदरेपन के जस्ट ऊपर चिकना वाला हिस्सा उसे बोलते हैं तालु। आप बोलो देखिए, च, जीभ आपकी ऊपर, च छ ज झ य, य पढ़ो ये पढ़ो, बात एक ही है। और सबसे पहले मैं इन दो वर्णों को एक बार वापस छुपा देता हूँ, इसकी चर्चा भी मैं करूँगा कुछ समय बाद, कोई दिक्कत नहीं है। एक शब्द आए य, कई जने इसको ये भी पढ़ते हैं, ठीक है, तो ये पढ़ो या फिर यहाँ पढ़ो, कोई दिक्कत नहीं। ई य बात एक ही, य कि ई भी तालु ये भी तालु है। तो हमें चर्चा करी कि च छ, देखिए दांत के जस्ट ऊपर मुर्दा, मुर्दा के ऊपर तालु से जीभ टकरा रही साफ साफ, च छ ज झ य, ठीक है, ये हो गया। अब देखिए यहाँ पर एक बात मैं और बताना चाहूंगा भाई, भाई क्या बात बताना चाहोगे कि इस तालु का एक और नाम है तालुवर्तस्य। वर्तस्य नहीं, इसका नाम तालु वर्तस्य, वर्तस्य का मतलब होता मसूड़ा। भाई इसका नाम तालुवर्तस्य क्यों पड़ा? क्योंकि जब आप जीभ, जैसे आप च वर्ण का उच्चारण करते हैं तो जीभ तालु को छूने के लिए जैसे ही ऊपर की ओर उठती है तो मसूड़ों को स्पर्श करती हुई कहाँ तक पहुंचती है? तालु तक।
जैसे आपने कहा च, तो जीभ ऊपर उठी और जैसे उठी तो बीच में क्या आ गया? मसूड़ा। मसूड़ों को स्पर्श करती हुई कहाँ तक पहुंच जाती है? तालु तक। इस कारण इसका नामकरण क्या पड़ा? तालु वर्तस्य। क्या मेरी बात समझ में आ गई आपको? यहाँ पर एक नामकरण और क्या पड़ा? तालु वर्तस्य। वापस एक बार उच्चारण करते हैं। पहला क्या होता है? च, छ, ज, झ, य या ई, ठीक है। थर्ड नंबर पे देखिए, आप दोनों में अंतर भी कर लेंगे। थर्ड नंबर पे क्या आता है? मूर्धा। और मूर्धा का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? खुरदरा। मैंने अभी भी कहा कि दांत के ऊपर आप रगड़ के देखेंगे तो खुरदरापन नजर आएगा। जहां वो खुरदरापन नजर आए वो सारा का सारा हिस्सा क्या कहलाएगा? मूर्धा। और मूर्धा से निकलने वाली ध्वनि का नामकरण क्या होगा? मूर्धन्य ध्वनि। कौन ध्वनि बताइए? मूर्धन्य ध्वनि। आप कैसे सर बताइए कैसे? देखिए कौन कौन से वर्ण है। पहले मैं यहाँ पे भी इन दो वर्णों को क्या करता हूँ, छुपा देता हूँ, क्योंकि इनकी चर्चा थोड़े समय बाद होगी। देखिए ट उच्चारण कर, ट, ठ, ड, ढ, ण। देखिए आपकी जीभ, मेरी भी जीभ देखिए, मेरी जीभ दांत के ऊपर जस्ट जो मुर्दा है उससे टकरा रही है। ट, ठ, ड, ढ, ण। यदि अंतर करना चाहो तो आप चे को बोलो, चे ऊपर जाएगी क्योंकि मुर्दा के ऊपर क्या है? तालु। आप बोलो च, छ, अब बोलो ट, ठ, तो नीचे आ गई है। तो ध्यान करने का तरीका है, मैंने अभी आपको समझाया, आप बोलो च तो ऊपर है, ट तो नीचे है, क्योंकि नीचे तालु के जस्ट नीचे क्या है? मूर्धा है। चिकने वाले हिस्से के नीचे क्या है? खुरदरापन नजर आ रहा है। और यहाँ से देखें, ऊपर से देखें, दांत के ऊपर क्या है? मूर्धा, मूर्धा के ऊपर क्या है? तालु। तो यहाँ पर देखें ट, ठ, ड, ढ, ण। क्लियर हो गई यहाँ तक बात? तीन वर्ग हमने पढ़ लिए, तीन वर्ग क्या, तीन उच्चारण स्थल पढ़ लिए। पहला कंठ, दूसरा तालु और तीसरा आपके सामने क्या है? मूर्धा। और देखिए फिर हम आगे चलते दंत। दंत के अंदर दंत से निकलने वाली ध्वनि का नामकरण क्या होगा? दंतीय ध्वनि। कौन ध्वनि बताइए? दंतीय ध्वनि। अब आपकी जीवा या जीभ किसको टकराएगी बताइए? दांत को। अब आपकी जीभ या जीवा किसको टकराएगी बताइए? दांत को। तो देखिए कैसे, आप बोले त, थ, द, ध, न, त, थ, द, ध, न। जब आपके दांत गिर जाएंगे बुढ़ापे के अंदर, मुंह में एक भी दांत नहीं रहेगा, तो आप त वर्ग का उच्चारण करके देखना, त वर्ग में तुतलाने लग जाओगे। क्यों लग जाएंगे? क्योंकि जब जो जीभ होती है वो किसको स्पर्श करती है? दांतों को। त, थ, द, ध, न। मेरे भी जीभ देखिए किसको स्पर्श कर रही है, दांतों को। बहुत सिंपल है, अगर आप ध्यान लगाएंगे तो एक ही बार में समझ जाएंगे कि उच्चारण स्थान कैसे कैसे, उच्चारण स्थल कैसे हैं और कौन कौन से वर्णों का किस किस उच्चारण स्थल से उच्चरित हो रहे हैं। तो यहाँ पे आ गया त, थ, द, ध, न। ठीक है, पांचवें नंबर पर हम चलते हैं ओष्ठ। और ओष्ठ से निकलने वाली ध्वनि का नामकरण क्या है? ओष्ठ्य ध्वनि। आप कहेंगे सर बताइए ओष्ठ्य ध्वनि कौन सी है? तो ओष्ठ्य ध्वनि कौन सी है? ओष्ठ्य ध्वनि हमारी प वर्ग की। मैंने आपको बताया था एक बार, यदि आपके नीचे के होठ काट दिए जाए तो बताइए किस वर्ग का आप उच्चारण नहीं कर पाएंगे, तो आप कहेंगे सर प वर्ग का, क्योंकि प वर्ग का जब आप उच्चारण करते हैं तो दोनों होठ आपस में क्या करते हैं, स्पर्श करते हैं। ठीक बात है। तो प फ, लब से लब मिल जाएंगे, दोनों होठ आपस में क्या होंगे, चिपक जाएंगे। प फ ब भ और म, प फ ब भ और म। क्लियर हो गई यहाँ पर बात, ध्यान कर लेना। अच्छा ये छठा नंबर नहीं है यहाँ पर, इसको मैं मिटा रहा हूँ, यहाँ पर गलती से लिख दिया इन्होंने, मैंने मिटा दिया इसको बहुत अच्छी तरह। इस पर हम एरो बना रहे हैं, क्या बना रहे हैं, केवल एरो। एक दो बातें और है इसके अंदर जो हमें समझनी है, अलग से लिख दिया इन्होंने, नामकरण कर दिया। आपसे पूछा जाए कि स्वरों के उच्चारण स्थल कितने हैं, स्वरों के उच्चारण स्थल कितने हैं, तो इस बात को हमें समझना है। स्वरों के उच्चारण स्थल तो थे छह जो हम पढ़ चुके हैं, लेकिन अगर प्रश्न पूछा जाए कि व्यंजनों के उच्चारण स्थल कितने हैं, तो भैया व्यंजनों के उच्चारण स्थल कितने हैं? व्यंजनों के व्यंजनों के पांच उच्चारण स्थल कितने हैं? पांच। कितना है? पांच। पहला है कंठ, दूसरा है तालु, तीसरा है दंत, चौथा है ओष्ठ, पांच से पांचवा है ओष्ठ, तो चौथा है दंत। तो कंठ है, तालु है, मूर्धा है, दंत और ओष्ठ यहाँ पर। अब यहाँ तक मेरी बात समझ में आ गई क्या? मैंने 25 व्यंजन की चर्चा कर रहा हूँ केवल, ध्यान कीजिए। अभी चर्चा किसकी कर रहे हैं? 25 व्यंजन की। कौन कौन से? यहाँ पे हम चर्चा कर चुके हैं। पहले मैं कंठ की बात कर चुका हूँ। पहला कंठ में क्या आया था? क, फिर आया था ख, फिर है ग, फिर है घ, फिर क्या था? अंग, फिर क्या था बताइए? च, छ, ज, झ, य। फिर क्या था आपके सामने? इस पर अलंग लगा दो भले, दिक्कत नहीं है। फिर है ट, ठ, ड, ढ, ण, फिर है त, थ, द, ध, न, फिर क्या है? प, फ, ब, भ, म। ठीक है, तो ये 25 में हमने चर्चा करी। इन 25 व्यंजनों को स्पर्श व्यंजन कहते हैं। भाई क्यों कहते हैं स्पर्श व्यंजन? क्योंकि जब आप उच्चारण करते हैं तो उच्चारण करते समय जीभ अपने उच्चारण स्थलों को क्या करती है? स्पर्श करती है। इसका नामकरण क्या पड़ा? स्पर्श व्यंजन। ठीक है, तो कई बार प्रश्न आता है स्पर्श व्यंजन कितने होते हैं, तो आप बोलेंगे सर 25 स्पर्श व्यंजन होते हैं। यहाँ पर हमें चर्चा हो गई कंठ से निकलने वाली ध्वनि, कंठे क ख ग घ अंग, फिर हमें चले तालु च छ ज झ य, मूर्धा ट ठ ड ढ ण, दंत त थ द ध न, ओष्ठ प फ ब भ म। क्लियर हो गई यहाँ तक बातें। अब यहाँ पर एक दो बातें और समझनी है आपको, जो मैंने यहाँ पर ये ब्लैंक कर दिए, ब्लैंक का सॉरी काले कर दिए, यहाँ पर खाली स्थान बना दिया, इनको क्यों बना दिए इस पे हमें चर्चा करनी है। तो ये 25 स्पर्श व्यंजन के अलावा एक व्यंजन होते हैं जिन्हें बोलते हैं अंतः स्थः व्यंजन। कई जगह विसर्ग लगा हुआ आपने देखा होगा, विसर्ग वाला संस्कृत में प्रचलित है। यहाँ पे हम चर्चा कर लेंगे। आपको अंतस्थ है से ही लिखना है, अंतस्थ है व्यंजन। आप कहें अंतस्थ व्यंजन, भाई ये क्या कहलाते हैं, चर्चा करेंगे। पहले मैं लिख देता हूँ य, र, ल और व। सबके नीचे हलन क्यों लगा देते हैं, शुद्ध बताने के लिए, ठीक है, य, र, ल, व। इसी प्रकार एक व्यंजन होते हैं जिन्हें हम कहते हैं ऊष्म व्यंजन, क्योंकि मैं इनको पढ़ाऊंगा भी बाद में तब भी समझ में आ जाएगा, बीच में मैं चर्चा करनी पड़ रही है इस कारण मैं वापस लिख रहा हूँ। एक होता है श, श, स और ह। क्लियर? तो यहाँ पे अंतस्थ व्यंजन कितने होते हैं, चार। अंतस्थ क्यों कहते हैं, क्योंकि जब इनका हम उच्चारण करते हैं तो हवा मुख के भीतर ही भीतर घूमती हुई रहती है। हवा मुख के भीतर ही भीतर क्या होती है, घूमती हुई रहती है। और भीतर ही भीतर घूमती रहने के कारण इसका नाम क्या पड़ा, अंतः। अंतः मतलब भीतर, स्थ मतलब स्थित, कहाँ स्थित, भीतर स्थित, ठीक है। य र ल व मैं सब बता दूंगा बाद में। यहाँ पे मैं जनरल सी बात, ऊष्म क्यों कहते हैं, जब इनका उच्चारण करते हैं तो जो हवा है वो मुख से गर्म होकर क्या निकलती है, बाहर निकलती है। मुख से गर्म होकर क्या निकलती है, बाहर निकलती है। इसका नामकरण क्या पड़ा, ऊष्म व्यंजन। यहाँ पे भी चर्चा कर लेंगे, लेकिन आपको अभी इतना सा ध्यान करना है, ठीक है, कि ऊष्म व्यंजन कितने होते हैं, चार। श स स ह अंतस्थ कितने होते हैं, चार, य र ल व, ठीक है। अब मैं इनको क्या कर रहा हूँ, डिवाइडेशन कर रहा हूँ।
और नंबर वन दे दिया मैंने किसको? ह को। भाई ह का नंबर वन क्यों दिया? क्योंकि ह का उच्चारण स्थान कौन सा है? कंठ। ह का उच्चारण स्थान क्या है? कंठ। पांच उच्चारण स्थल हैं, ये तो अलग से भेदीकरण कर रहे हैं और अडेप्ट में जाने के लिए। हम ये चर्चा कर रहे हैं पांच, पांच ही उच्चारण स्थान है। देखिए ह, ह का उच्चारण कहाँ पर डाले? कंठ में। देखो वाइब्रेशन होगा। आप बोलो क, आप बोलो ह, ह का उच्चारण कहाँ से है? कंठ से। तो नंबर वन पे हम यहाँ पे आप चल रहे हैं, बताइए कंठ पर, और कंठ में भी क्या आ गया? ह। तो कोई आपसे पूछे कि भैया इसका उच्चारण स्थान बताएं, यहाँ पे हम क्या बोलेंगे? कंठ है। और कंठ में क्या आता है? ह। ह का उच्चारण स्थान क्या है? कंठ है। भाई इनको भी तो रखने पड़ेंगे, इनको भी तो रखने पड़ेंगे, इनको भी तो पता चलना पड़ेगा कि इनके उच्चारण स्थान कौन कौन से हैं। तो ह को नंबर वन पे चला गया। नंबर वन में क्या था? कंठ, मतलब ह का उच्चारण स्थान क्या है? कंठ। ये समझाने के तरीके हालांकि एक साथ भी हो सकते हैं, लेकिन समझे तो हमें बहुत अच्छी तरह लंबे समय तक वही बातें क्या रहेगी, याद रहेगी। सेकंड नंबर पर हम चलते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट सेकंड नंबर पर। सेकंड नंबर में क्या आ गया? ये और श। ये और श का उच्चारण स्थान कौन सा है? ये और श का उच्चारण स्थान है तालु। सेकंड नंबर पर रख रखा देख लो क्या रखा मैंने, तालु। मतलब ये और श, क्योंकि कई बच्चों को श श स में अंतर नहीं पता होता है। आज के बाद आपको श श स में अंतर पता चल जाएगा, वो कैसे मैं भी बताऊंगा आपको। मैं यहाँ पे सबसे पहले रख रहा हूँ कि जो आपने य और श, ठीक है, इसका उच्चारण स्थान भी कौन सा है? तालु है। अब आप कहेंगे सर बताइए कैसे, आप उच्चारण करें, आप बोलो च छ ज झ य ये ये श, वहीं जीभ टकराए तालु पर जहां च पर टकरा रही है, श ऊपर टकराएगी बिल्कुल तालु चिकना वाला हिस्सा मैंने बहुत अच्छी तरह स्पष्ट करा भी। च छ य श य श, बिल्कुल क्लियर हो गया यहाँ पर। अब देखिए एक बात और, अब थर्ड नंबर पे हम चल रहे हैं। थर्ड नंबर पे क्या है? र और श। और र और श का, र श र श, र और श का उच्चारण स्थान कौन सा है? मूर्धा है। आप बोलो सर बताइए मूर्धा कैसे है? तो मूर्धा के अंदर हमने ये दो शब्द पहले ब्लैंक किए थे, वापस हमने इनको प्रसारित कर दिए, सामने उजागर कर दिया, र और श। देखिए र श र श वहीं पे टकरा, ट र श ट, ट पे मूर्धा, ट ठ ड ढ ण र श। तो श ऊपर है, श नीचे है। शलगम बोल के दिखाओ, शलगम, शलगम में श ऊपर जाएगा, आप बोलो षटकोण तो श क्या आएगा? नीचे आएगा। श श श श एक और से आएगा अभी। तो यहाँ पर हमने देखा रे और से का उच्चारण स्थान कौन सा है बताइए? मूर्धा। फिर हम आगे चले फोर्थ नंबर पे, फोर्थ नंबर पे ल और स, ल और स का उच्चारण स्थान कौन सा है? दंत।
ल और स का उच्चारण स्थान कौन सा है? दंत। देखिए इसको भी हमने उजागर कर दिया, सामने नजर आने लग गया। क्या सर ल और स का उच्चारण स्थान कौन सा है? दंत। आप बताओ कैसे? आप बोलो त थ द ध न ल स। स में जीभ कहाँ टकराएगी बताइए आपकी? दांत पर। तो तीन श में अंतर पता चल गया आपको। एक श ऊपर जाएगा तालु, एक श नीचे आएगा मूर्धा, एक स नीचे आएगा बताइए क्या है? दंत वाला। ठीक है, तीनों के नाम लिख सकते हैं बताइए, शलगम, षटकोण और सड़क, तीनों को। ठीक है, सलजम होता वो, ठीक है, देख लेना। तो <clears throat> सल, श, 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 स, तीनों का उच्चारण स्थान आपको पता होना चाहिए। ठीक है, और पांचवें नंबर पे हम चलते हैं। पांचवें नंबर पे क्या है बताइए? ओष्ठ। और ओष्ठ से निकलने वाली ध्वनि कौन सी है बताइए? व। देखिए इसको भी हम ब्लैंक कर देते हैं, यहाँ पर नजर आ रहा है उजागर होने के बाद व, व का उच्चारण स्थान कौन सा है? ओष्ठ। तो यदि आपको जो पहले वाला रूप था कि भैया कि क का उच्चारण स्थान कौन सा है, कि क से निकलने वाली ध्वनि कंठी ध्वनि कहलाती है, और क में किस किस स्वर का उच्चारण होता है, तो आप साफ साफ बोलेंगे क, ख, ग, घ, अंग और ह। तालु, तालु से निकलने वाली यहाँ पे ध्वनि की बात करेंगे, तालु में कौन कौन सा होगा? च, छ, ज, झ, य, य, श। मूर्धा, मूर्धा में कौन कौन सा होगा? ट, ठ, ड, ढ, ण, र, श। फिर हम बात करेंगे किस पे? दंत की। दंत में क्या होगा? त, थ, द, ध, न, ल, स। फिर हम बात करेंगे ओष्ठ की, ओष्ठ में क्या होगा? प, फ, ब, भ, म। क्लियर? यहाँ तक अपनी बात क्या हो गई है, समझ में आ चुकी होगी। अंतस्थ व्यंजन कितने होते हैं? अंतस्थ व्यंजन चार होते हैं। ऊष्म व्यंजन कितने होते हैं? ऊष्म व्यंजन भी चार होते हैं। तो भाई यहाँ पे ये क्या बला है? ये अलग की बला है, इस, इस पर, इस पे भी हम चर्चा करेंगे। यहाँ पे हमने बस एक बात जानी कि व्यंजनों के उच्चारण स्थल कितने हैं। व्यंजनों के उच्चारण स्थल है पांच, और सारे के सारे व्यंजन पच्चीस स्पर्श आ गए, चार और चार कितने हो गए? आठ, आठ और पच्चीस कितने हो गए? तैंतीस, तैंतीस के तैंतीस व्यंजन पर हम चर्चा कर चुके हैं। इसके अलावा कुछ ऐसे व्यंजन हैं जो कि अपने उच्चारण स्थल अलग से भी रखते हैं, तो इनके अंतर्गत ही, लेकिन कुछ अलग से एक्स्ट्रा क्वालिटी रखते हैं, उस पर भी हम चर्चा कर लेते हैं। जैसे कि यहाँ पे वर्ण आ गया दंतोष्ठ्य वर्ण, इसको मैं साइड में लिख देता हूँ वापस।
आप कहें कि दंतोष्ठ्य वर्ण कौन सा साहब? दंतोष्ठ्य वर्ण है एक व। तो आप कहेंगे सर ये व क्या है? व को तो आपने अभी अभी किसमें रखा? ओष्ठ में। और आप दंतोष्ठ्य ये बना कैसे? दंतोष्ठ्य वर्ण बना दंत और ओष्ठ से। हालांकि इसके उच्चारण स्थल में नहीं, जगह नहीं है, लेकिन जनरल चर्चा कर रहे हैं क्योंकि दंतोष्ठ्य वर्ण व को हमने क्यों लिखा? क्योंकि जब हम उच्चारण करते हैं व का, आप बोलो प, फ, ब, भ, म, व, तो व का उच्चारण करते समय जो आपके नीचे वाले होंठ, दोनों होंठ आपस में नहीं मिलते, नीचे वाले होंठ और ऊपर वाला दांत क्या करते हैं? स्पर्श करते हैं। मतलब दांत का भी काम हो रहा है इसमें और ओष्ठ का भी काम हो रहा है। इसका नामकरण क्या पड़ा? दंतोष्ठ्य वर्ण। बात समझ में आ गई होगी आपको। दंतोष्ठ्य वर्ण नामकरण क्यों पड़ा? क्योंकि इसके उच्चारण में दांत और ओष्ठ क्या हो रहे हैं? दोनों काम में आ रहे हैं। ठीक है, और देखिए यहां पर चर्चा करते हैं कि एक और वर्ण होता है फ, लेकिन फ एक और वर्ण होता है फ, लेकिन ये फ अरबी फारसी भाषा की आगत ध्वनि है। पांच होती है क, ख, ग और ज और फ। यहाँ पे फ देखेंगे, फ का उच्चारण भी किससे होता है? दंतरो ओष्ठ से। कई किताबों में लिखा हुआ होता है सर फ क्यों नहीं बताया? भाई फ हिंदी का नहीं है, अरबी फारसी भाषा का फ। एक तो होता है फलक और एक होता है फलक। अब देखिए दोनों में अंतर करते हैं। फलक का मतलब क्या होता है? सतह। आप बोलो फलक फलक, दोनों होंठ आपस में मिला लो, फलक तो सतह। और एक वो लगा, एक यहाँ पे क्या बोलेंगे? फलक। फलक का मतलब क्या होता है? आसमां। फलक तक चल साथ मेरे तू, फलक पे जितने सितारे हैं वो भी शर्माए। तो फलक और फलक दोनों में क्या होगा अंतर। कई किताब में आपको फ के नीचे आलाई वर्ण दिखाई, दंतोष्ठ्य में भी इसको गिना गया, लेकिन मैं कहूंगा कि इसको दंतोष्ठ्य में आपको नहीं गिनना है। ठीक है, क्यों नहीं गिनना है? क्योंकि क्योंकि फ कौन सी भाषा का है? अरबी फारसी का। ठीक है, अरबी भाषा, अरबी भाषा कर दो, अरबी फारसी भाषा कर दो, अरबी भाषा का है। तो हम अरबी नहीं पढ़नी, हमें क्या पढ़नी? हिंदी। तो हिंदी के हिसाब से तो केवल वही है। अरबी फारसी मिला लें तो व और फ दोनों हो सकते हैं। क्लियर? ठीक है, यहाँ पे हम चर्चा कर चुके हैं, सबको समझ में आ ही चुका होगा आपको। ठीक है, इसके अलावा और कुछ था नहीं। आगे हम चलते हैं, यहाँ पर इसको भी मैं ब्लैंक कर देता हूँ। क्यों कर देते हैं ब्लैंक? क्योंकि उच्चारण स्थल कितने हैं? केवल पांच ही है। ये एक्स्ट्रा जो बातें हैं जो हमें पता चल रही है उसको हम बता रहे हैं। ठीक है, हमें कितनी बातें ध्यान में करनी है? हमें केवल पांच उच्चारण स्थान जो है वो समझ में आने चाहिए। अब देखिए एक और शब्द है अली जीवा। आप कहेंगे सर अली जीवा क्या है, इसको भी समझें।
अलीजीवा का एक नाम पड़ा काकल, और काकल से निकलने वाली ध्वनि का नामकरण पड़े तो क्या कहें? काकल्य ध्वनि। कौन सी ध्वनि? काकल्य ध्वनि। आप कहेंगे सर ये अलीजीवा, काकल, काकल्य ध्वनि ये क्या होती है? मैं बताना चाहूंगा कि काकल होता क्या है। ठीक है, काकल होता क्या है? वैसे तो सबको पता है तालू में घंटी सी लटकी रहती है हमारे गले में, आ करेंगे तो अंदर से घंटी सी लटकी रहेगी। वो घंटी हमारा क्या है? एक स्वर यंत्र है एक तरीके से। ठीक है, नीचे पीछे वाला हिस्सा नीचे की ओर। तो यहाँ पे हम चर्चा करें कंठ के कुछ नीचे का भाग काकल कहलाता है। यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है क्या कि कंठ के कुछ नीचे का भाग क्या कहलाता है बताइए? काकल कहलाता है। और इस काकल से निकलने वाली ध्वनि का नामकरण क्या पड़ेगा? काकल्य ध्वनि। एक बात और लिखिए, इसका उच्चारण स्थान क्या है? स्वरयंत्र भी है। आप कहो सर कैसे? यानी इसके तीन नाम हो गए, अलीजीवा कहो, काकल कहो, या फिर एक नामकरण और कह सकते हैं, बताइए क्या? स्वर यंत्र। एक नामकरण हमने और करा, बताइए क्या? स्वर यंत्र। तीन नामकरण, अलीजीवा, काकल या फिर स्वर यंत्र। अब देखिए इसको तो हमने किसमें गिना था? इसको गिना था हमने कंठ में। किसको गिना था बताइए? कंठ के अंतर्गत गिना था। तो आपने अलग से क्यों बनाया? क्योंकि इसके उच्चारण स्थान क्या है? अलग भी है। हालांकि देखिए उदाहरण के रूप से समझाते हैं, जैसे आप मैंने कहा भाई कि ये वाला हिस्सा क्या कहलाता है? आप बोलेंगे कलाई कहलाता है। और मैंने कहा इसको क्या कहते हैं? तो आप इसको भी कलाई कहते हैं। लेकिन स्थान का विशेष नाम नहीं है तो हमने किसमें गिना? इसको कलाई के अंतर्गत गिना। यहां से लेके यहां तक का पूरा का पूरा हिस्सा हम क्या बोलते हैं? कलाई बोलते हैं। लेकिन इसी प्रकार यहां से यहां तक का हिस्सा पूरा का पूरा क्या कहलाता है? कंठ कहलाता है। लेकिन जो क वर्ग का उच्चारण वो तो कंठ से ही होता है। कंठ के कुछ ऊपर का भाग मैंने भी बताया था कोमल ताला में, क ख ग घ अंग। अभी आप उच्चारण करें तो उच्चारण जब करेंगे तो वाइब्रेशन, हवा का प्रेशर, जोर कहाँ पड़ेगा? यहाँ पे ऊपर की ओर, क ख ग घ अंग। लेकिन जैसे आप बोलोगे ह, तो ह का उच्चारण ऊपर से नहीं होकर कहाँ से होगा? नीचे से। कहाँ से हो जाएगा? नीचे से, जो स्वर यंत्र है। तो यही लिखा हुआ है कंठ के कुछ नीचे का भाग, कंठ के उच्च का भाग तो कहलाता कोमल तालव्य, अभी आपने लिखा था, और कंठ के कुछ नीचे का भाग क्या कहलाता है? काकल। तो वास्तव में इसका उच्चारण स्थान तो कंठ में ही माना गया, लेकिन कंठ में भी कहाँ? कंठ के कुछ नीचे का भाग, जिसे मूल रूप से काकल के नाम से जाना जाना जाता है। लेकिन ये कोई उच्चारण स्थल नहीं है, तो हमने इसको किस में काउंट करा था? कंठ में ही काउंट करा था। आपको भी कंठ में काउंट करना है, लेकिन एक्स्ट्रा कुछ बातें हैं जो आपको समझानी है। तो मैंने आपको जाना कि अलीजीवा कहो, काकल कहो, काकल से निकलने वाली काकल ध्वनि कौन सी है? ह, ठीक है। काकल कौन सा होता है? कंठ के कुछ नीचे का भाग। आप साफ साफ देख सकते हैं, आप बोलोगे क तो क ऊपर से हो रहा है, आप बोलोगे ह तो ह का उच्चारण कहाँ से हो रहा है? नीचे से हो रहा है। नेक्स्ट हमारा क्या है? वर्तस्य। वर्तस्य का मतलब क्या होता है? मसूड़ा। वर्तस्य का मतलब क्या होता है? मसूड़ा। और साफ साफ लिखा हुआ क्या? मसूड़ों को स्पर्श करने के बाद उच्चारित होते हैं, उच्चरित होते हैं, ठीक है। मसूड़ों को स्पर्श करने के बाद क्या होते हैं बताइए? उच्चरित होते हैं। समझ में आ गया? मसूड़ों को स्पर्श करने के बाद क्या होते हैं? उच्चरित होते हैं। भाई ये कौन कौन से वर्ण हैं? आपने तो इनको किसमें गिना था? मैंने नए को किसमें गिना था? त, थ, द, ध, न, ल, स, यहाँ किसमें? दंत में। लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट बात है यहाँ पे समझो, ये तीन वर्ण के वर्ण एक तो एक्चुअली क्या है, ये तीन वर्ण के वर्ण वास्तव में इनका उच्चारण दांत से ना होकर के किससे होता? मसूड़ों से। लेकिन मसूड़े को उच्चारण स्थल नहीं है, मसूड़े को उच्चारण स्थल नहीं, वो तो क्या दांत ही है, लेकिन दांत में ही मान लिए गए हैं। लेकिन अगर डेप्थ में जाए हम, उसकी गहराई में जाए तो पता चलेगा वास्तव में जो जीभ वो दांत को स्पर्श न करके किसको स्पर्श कर रही है? मसूड़ों को स्पर्श कर रही है। इसका नामकरण क्या पड़ा इनका? वर्तस्य। देखिए आप कैसे, आप देखिए स्वयं प्रैक्टिस कीजिए। त, जीभ दांत को टकराए, त, थ, द, ध, न, जीभ हो गए अंदर, न, ल, स। तो न, ल, से तीन वर्ण ऐसे जिनका उच्चारण करते समय जीभ दांत को न स्पर्श करके किसको स्पर्श करती है? मसूड़ों को स्पर्श करती है। तो ये सारी की सारी बातें आपको क्यों समझाई गई है? इन सब बातों का मूल सारांश एक ही है कि व्यंजन क्या होते हैं जिनके उच्चारण में स्वर की सहायता ली जाती है। दूसरी बात, व्यंजन के उच्चारण स्थल कितने हैं? तो आप बोलेंगे व्यंजनों के पांच उच्चारण स्थल हैं। पहला है कंठ। कंठ में कौन कौन से स्वर व्यंजन निकलते हैं? पहला है क, ख, ग, घ, अंग और ह। फिर हम चले तालु की ओर। तालु से निकलने वाले व्यंजन कौन कौन से आपने जाना थे? च, छ, ज, झ, य और य, श। बहुत अच्छे से उच्चारण करना है। सलजम, सलगम लिख दिया था मैंने, सलजम बातें की है। उच्चारण हमको श का देखना है। और फिर हम आगे चले थे ता मूर्धा। मूर्धा में क्या लिखा था? ट, ठ, ड, ढ, ण, ठीक है, र और श, मूर्धा में जीभ टकराएगी। और फिर हम आगे चले थे, इसमें आपने देखा तंत में, तंत में क्या था? त, थ, द, ध, न, ल और स। ओष्ठ में प, फ, ब, भ, म और व। ये एक्स्ट्रा जो बातें हैं, ये बातें अगर आपको नहीं भी पता हो तब भी कोई बात नहीं, केवल पांच उच्चारण स्थल से निकलने वाले जो व्यंजन हैं उनके विषय में आपको क्या रखनी है? जानकारी रखनी है। ये व्यंजन सारे आपके हो चुके हैं, बोलो क्या? कंप्लीट। क्या हो चुके हैं बोलो? कंप्लीट। ठीक है, जिस प्रकार हमने स्वरों के उच्चारण स्थल पढ़े थे, जिस प्रकार हमने स्वरों के क्या पढ़े थे, उच्चारण स्थल पढ़े थे, सॉरी उच्चारण स्थल क्या, जिस प्रकार हमने स्वरों का वर्गीकरण पढ़ा था, भेद पढ़ा था, प्रकार पढ़ा था, उसी प्रकार हमारे सामने व्यंजनों का वर्गीकरण, भेद या प्रकार भी है। इस पे भी हमें क्या करनी है, चर्चा करनी है। तो इस पे भी हम चर्चा कर लेते हैं। देखिए, व्यंजनों का वर्गीकरण बोलो या फिर कहो भेद या फिर कहो प्रकार, बात एक ही है, ठीक है। भेद कहो, वर्गीकरण कहो या प्रकार करो, बात एक ही है। और इसको हमने दो भागों में बांटा है। पहला है अभ्यंतर प्रयत्न, अभिधन अंतर से बना ही है अभ्यंतर प्रयत्न, और दूसरा है बाह्य प्रयत्न, ठीक है। अभ्यंतर प्रयत्न में हम पढ़ेंगे स्पर्शी स्पृष्ट व्यंजन, संघर्षी व्यंजन, या इसका एक नामकरण और है उष्मी व्यंजन, स्पृष्ट संघर्षी व्यंजन, अनुनासिक व्यंजन पंचम वर्ण के नाम से जानते हैं, पार्श्विक व्यंजन, ठीक है, कौन सा व्यंजन, पार्श्विक व्यंजन, लुंठित या प्रकंपित व्यंजन, द्विगुणी वापस आ गया, उच्छित व्यंजन या ताड़नजात, संघर्षीन या अर्धस्वर या ईषत् स्पृष्ट व्यंजन। इसी प्रकार इसका जो दूसरा भेद है, उपभेद मान लो, जो भेद का भेद क्या कहलाएगा, उपभेद बाह्य प्रतन। बाह्य प्रतनों के आधार पर दो है, स्वर तंत्रिकाओं में कंपन के आधार पर, और दूसरा क्या है, हवा की मात्रा के आधार पर। इसमें कंपन के आधार पर दो है, एक तो है घोष, दूसरा सघोष, और तीसरा क्या है, सॉरी घोष अघोष बात एक ही, तीसरा अघोष, हवा की मात्रा के आधार पर क्या, अल्पप्राण और महाप्राण। तो एक एक पे हम चर्चा करेंगे इसकी अगली क्लास में। तो आज के लिए बहुत है, आशा करता हूँ मेरे द्वारा जो बताई गई बातें आपको समझ में आ चुकी होगी। और हम अगली क्लास के अंदर इनके दो भेदों को पढ़ेंगे, अभ्यंतर प्रयत्न और बाह्य प्रयत्न को। धन्यवाद।